पिछले साल जब बाबा, राजू और मैं शहर गए थे, तब साइरा की और मेरी दोस्ती हुई थी। वो बड़ी मुसीबत का वक्त था। पूरे गाउ में बुरा हाल था। हमारे पास न धान था, न पैसे। हमारा घर तूट गया था। जब दादी बिमार हो गई, तो बाबा ने कहा काम ढूंड़े उन्हें शहर जाना पड़ेगा। ये तैह हुआ कि मैं और मेरा भाई राजू भी जाएंगे और अपनी बुआ जी के साथ रहेंगे। मैं सूचने लगी मा और दादी के बिना कैसा लगेगा। स्कूल शुरू हने तक लोटींगे या नहीं। पर शहर देखने की उतसुता भी थी। राजू ये तस्वीरे देखो। देखो मिट्टू चीडिया घर। किसका सर। चीडिया घर। वहाँ लेट चलो ना बाबा। नहीं राजू अभी नहीं बेटा। चलो यहां तो पहुंच गए। अब बस तुम्हारी बुआ का घर मिल जाए। मिट्टू राजू कहा गया। देखो मिट्टू टीवी। राजू। आखिर हमें बुआ का घर मिल गया। हम बुआ के मकान मालिक से मिले। उसने बाबा को पहचान लिया। मेरी बेहन के घर का रस्ता बता देंगे। बड़ी महरबानी होती। क्या आपको पता नहीं। पर हम ने तो जुठी भेज़ी थी उन्हें। पता नहीं। वह लोग तो चले गए। अफो। अब हम क्या करें। अब हम कहां रहेंगे बाबा। सुनिये। राजू को तो मैं रख लूँगी। मेरे बेटे को साथी मिल जाएगा। पर मीना। अरे हां। पास में ही कुछ लोग हैं। जिन्हें कामवाली की जरूरत है। मीना वहां रह सकती। नहीं नहीं बिलकुल नहीं। मैं ऐसा नहीं कर सकता। अगर यहाँ टीवी है तो है लूंगा मैं। बस कुछी दिनों की तो बात है। आखिरकार बाबा राजी हो गए। कौन। कामवाली लेके आया हूँ। जरा छोटी दिखती है। फर चलेगी। मेरी बच्ची को बहुत काम तो नहीं करना पड़ेगा न। बहुत छोटी है अभी। आप चिंता मत कीजिया। आम ध्यान से रखेंगे। खाना कपड़ा सब मिलेगा। आराम से रहेगी। बस कुछी हफते ही है यहां रहेगी। घर का कामधाम तो जानती है न। न। काम बोला। छी तोता। मैं हूँ मिठु। बोलता भी है। निकाल बारे से निकाल बार। जा मिठु। बाबा और राजु के पास जा। शू। शू। यहां दो लड़की जल्दी जल्दी हाथ चला। बहुत काम बड़ा है। उस रात मुझे लगा कि काम कभी खतम ही नहीं होगा। यह किसको जही है। मुझे, मुझे, मुझे। शैतान बच्चे। ऐ लड़की जल्दी जल्दी जाड़ू लेहा। हां। अरे देख रह गया एक। हां। मीना, कल सुबह जल्दी उठके नलके से पानी ले आना। थक गई मैं तो। हां। हां। तुम सारा के साथ वाल एखर में काम पर लगी हो ना। सारा, नाम क्या है तुम्हारा, मीरा ना। मीना, चल्दी चल्दी हाथ चला। मैं चलती हूँ। सुन मीना, हम लोग चिडिया घर जा रहा हैं जरा देर से लोटेंगे, ठीक है। चुडिया घर चलते हैं बच्चों। चिडिया घर, चिडिया घर। मिठू। मिठू, मिठू। मीना, क्या है ये चिठी। राजू, चिठी। ओ, राजू, कैसा है वो। मीना, मैं काम कर कर के ठक गया हूँ। मैंने कभी भी इतना काम नहीं किया। मुझे घर जाना है, राजू। बेचारा, राजू, मुझे भी घर जाना है। मुझे भी। डरो मत, वो सब बाहर गये हैं। अहां। बाबा। देखो, देखो, मेरे बाबा ने छीए घर से क्या दिलवाया। ओ, तोता, बहुत प्यारा है। ए, हाथ पर लेगा नहा। तोता? मिठू, राजू को ये चिठी दे देना। मुझे पानी भर कर लाना है। मीना, बुडिया कैसी है? बहुत सताती है क्या। हाँ, बहुत ज्यादा। तुमसे पहले वाली लड़की तो भाग कर थी। अगर मुझे अच्छा काम मिले तो मैं भी भाग जाओ। वो लोग मुझे कभी-कभी माटते भी हैं। मुझे तो घर में बंद करके चले जाते हैं। मैंने अपने घर वालों को दो साल से नहीं देखा। मुझे अपने घर जाना है। क्या यहां एक भी अच्छी मालकिन नहीं। साहरा यहना, नसीब वाली है। उसकी मालकिन बहुत अच्छी है। साहरा से मिलने का बहुत मन हो रहा था। मिना। ओ, बेवक्कूफ लड़की। उपर से खुद रोती है। कौन देगा पैसे मेरी प्लेट के बता। कौन है। चैन की सांस भी नहीं लेने देते। क्या है। जी नमस्ते। ओ, आप। मैं मीना से मिलने आया हूँ। मीना से। अच्छा, नहीं मगर वो तो अभी अभी बाजार गई है। मैं, मैं कुछ देर यहां रुक जाता हूँ। रुक, नहीं, नहीं, वो पर देर से लोटेगी। वो, वो ठीक तो है न। हाँ, बिल्कुल, फर्स्ट क्लास। पर म, म, मैं। आप चिंता न करें। ठीक है, मैं, मैं फिर आऊंगा। कोई जल्दी नहीं है। उसे कहना कि मुझे काम मिल गया है। चिंता ना करें। बताओं के नहीं। मीना, बस अब रो मत। फ्लेटी तो टूटी है। ए, वो मेरा है। तक कुछ समझ में नहीं आ रहा। अरे, ये तो मुझे आता है। पिछले साल सीखा था। मैं बताओं तुम्हें, पप्पू। तुम्हें आता है। बिल्कुल। भई वाह। अब पप्पू मेरा दोस्त बन गया था। कभी-कभी वो मेरे काम में भी हाथ बटाता था। गल्टी-गल्टी। मिठ्धू, सुनो तो सही। काम करने वाले बच्चों के लिए स्कूल। लिखाई, पढ़ाई और गणित के लिए खास दोपहर का वक्त। सिलाई, टाइपिंग, हिसाब किताब वगेरा भी सिखाते हैं। मिठ्धू, ये तो बहुत अच्छी खबर है। लड़कियों को भी बताना चाहिए। मिठ्धू, कुछ सुना तुमने। तुम कौन हो, रेश्मा कहा है। वो तो गई, तुम साहरा हो। हाँ, और तुम? मैं मीना हूँ, और ये है मिठ्धू। मिठ्धू, तुम कब आई? आज शाम को। दो मिनट में हमारी गहरी दोस्ती हो गई। साहरा ने मुझे पताया कि आप वो बहुत अच्छे लोगों के यहां काम करती है। पगार भी अच्छी है और कुछ आराम भी मिलता है। औरों की तरह नहीं है। पर वो इसी तरह अपनी जिंदगी बिताना नहीं चाहती। हम बेर रात तक बाते करते रहे। मीना। साहरा तुम कैसी हो यह देख। क्या। खास कूल के बारे में है। शाहिद तुम्हारे काम आए। मुझे पढ़ना नहीं आता मीना। क्या है यह। मैंने उन सब को पढ़कर सुनाया। सब पढ़ना चाहती थी। पर नहीं ने कहा कि उनकी मालकिन कभी राजी नहीं होंगी। सिर्फ साहरा ने कहा कि वो अपनी मालकिन से पूछेगी। भली औरत है वो। अरे। बिचारी लड़की। यह कोई काम करने की उमर है। कौन। मीना। तुम। बुआ। मीना। वापस कर दे। फौरण। मैंने इसका तोता नहीं लिया। जूर। लिया। वापस कर जल्दी जल्दी। यह रहा तोता। पलंग के नीचे था। है। चलब तो खुश। बती जी पर चिल्ला क्यों रही है। बती जी। मीना। आपकी बती जी। अरे बड़ी प्यारी बच्ची है। लेकिन मीना। तुम यहां क्या कर रही हो। सब बताती हूं बुआ जी। मैंने बुआ जी को सब कुछ बताया। बुआ ने कहां। मुझे इस तरह काम पर नहीं लगाना चाहिए था। तुम अबे बहुत छोटी हो। बस बहुत हो गया। क्या आप जानती नहीं के बच्चों से काम कर वा। मगर वो बड़ी महंदी लड़की है। बस बहुत हो गया। मीना मेरे साथ रहेगी। चलो सायरा। याद है। जब बाबा को पता चला कि हम पर क्या भी थी, तो वो कितने परिशान हुए थे। उन्होंने कहा कभी हमें इस तरह काम पर नहीं लगाएंगी। बच्चों को स्कूल जाना चाहिए। आ, स्कूल। क्या पता। सायरा कभी स्कूल जा सकी या नहीं। तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारी बुआजी वो स्कूल देख आई। उन्हें स्कूल पसंद आया, पर वो मुझे अकेले भेजने से डरती थी। उन्होंने पडोसियों से दूसरी लड़कियों को भी भेजने की बात की, पर कोई नहीं माना। फिर उन्होंने स्कूल वालों को उन लोगों से बात करने को कहा। आखिर कुछ लोग मान गए। अब आईशा, गुलाब, मुन्नी और मैं हम सब एक साथ मिलकर स्कूल जाते हैं। अच्छा लगता है। मैं कितना कुछ सीख रही हूं। मैंने ये चिट्टी खुद लिखी है।